Dear student, welcome to my channel West Bengal Council of Higher Secondary Education class 12 के उर्दू क्वेश्चन को यहाँ पे देखेंगे। इस वीडियो में 2018 और 2022 के उर्दू क्वेश्चन जो हाई सेकेंडरी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं उसको देखेंगे। इससे पहले वीडियो में 2017 के क्वेश्चन को दिया जा चुका है और इसके बाद वीडियो में हम 2023 के क्वेश्चन को देंगे जो high secondary exam Urdu subject से पूछे गए हैं। तो इन तमाम क्वेश्चन का हमारे चैनल में West Bengal Council of Higher Secondary Education previous year question paper का प्ले लिस्ट मिलेगा, वहाँ पे आप देख सकते हैं। तो चलिए 2018 में क्वेश्चन क्या-क्या पूछे गए थे उसको देखते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे कुछ प्रिंटिंग धुंधला नज़र आ रहा है तो उसको हम पढ़ देते हैं ताकि आपको दुश्वारी ना हो। सवाल नंबर एक, दर्ज ज़ैल में किसी दो सवालात के जवाब दीजिए। ये प्रोज सेक्शन से यानी नसर से दिया गया सवाल है। दो सवाल का जवाब देना है, एक सवाल, हर सवाल पाँच नंबर का है, यानी दो सवाल five into two equal to ten marks. ये टेन मार्क्स का सवाल प्रोज से आपको दिया जाता है। तो पहला सवाल जो है एक का एक में, मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग ने मजमून बहादुर शाह और फूल वालों की सैर में जिस कौमी यकजहती की तस्वीर कशी की है अपने अल्फाज में बयान कीजिए। या मिर्ज़ा फ़रतुल्लाह बेग के अदबी कारनामों का एक जायज़ा पेश कीजिए। ये सवाल नंबर एक का एक में दो सवाल दिए गए, ये लिखिए या ये लिखिए। उसके बाद सवाल नंबर दो, एक का दो, गुब्बार खातिर के हवाले में हवाले से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की मकतूब निगारी का जायज़ा लीजिए, मकतूब निगारी। इस तरह सवाल नंबर तीन वाज़ेह तौर पर दिखाई दे रहा है, आप पढ़ सकते हैं। इस तरह सवाल नंबर चार, तो यानी सवाल नंबर एक में टोटल आपको कितना क्वेश्चन दिया गया है 2018 में, question one two three four five six, माने और लेकर टोटल छः क्वेश्चन इस पर दो करना है आपको। इसके बाद सवाल नंबर दो, ये नज़्म से दिया गया है, नज़्म माने पोइट्री सेक्शन से ये सवाल पूछा गया है। इसमें भी आपको दो सवाल का जवाब देना है, टोटल टेन मार्क्स, हर क्वेश्चन पाँच नंबर का होगा।
सवाल नंबर दो का एक में परवेज़ शाहिदी या असगर गोंदवी की गज़ल गोई पर रोशनी डालिए। या सवाल नंबर दो में या क्वेश्चन दिया गया है। देखिए, एक जगह है नज़म निगारी का तनकीदी लेना जायज़ा लेना है, या में है नज़मों में नज़मों में से किसी एक का खुलासा लिखना है। माने अलीफ़ और बे दो नज़म दिए गए हैं, उनमें से किसी एक का खुलासा लिखना है। इस तरह दो का तीन में बंद की तशरीह करना है, अलीफ़ और बे इनमें किसी एक बंद की तशरीह करना है। सवाल नंबर दो का चार में है, किसी दो इशार की तशरीह मा हवाले के साथ करना है। अलीफ बे जिम तीन सौ तीन शेर दिए गए हैं पर मुख्तलिफ़ शायरों के। सवाल नंबर तीन, ये ड्रामा सेक्शन से दिया गया क्वेश्चन, इनमें भी किसी इनमें से किसी एक का जवाब देना है जो पाँच मार्क्स का होगा। तीन का एक में है ड्रामा के इजाज़त तरकीबी बयान कीजिए और इनमें से किसी दो की तारीफ़ कीजिए। सर सवाल सवाल नंबर तीन के दो, किसी एक किरदार पर रोशनी डालिए। सवाल नंबर चार, अफसाना से ये सवाल दिए गए हैं, ये पाँच मार्क्स के हैं, किसी एक का सवाल का जवाब देना है। अफसाना आपा का मरकज़ी ख्याल पेश कीजिए या ज़फ़र उगवानवी की अफसाना निगारी पर रोशनी डालिए। सवाल नंबर पाँच में किसी एक सवाल का जवाब देना है। ये अलीगढ़ तहरीक या तरक्की पसंद तहरीक से ताल्लुक़ से यहाँ पर सवाल दिए जाते हैं। तो यहाँ दो सवाल दिए गए हैं। एक सवाल अलीगढ़ तहरीक से मुंसलिक किसी एक अदीब की शख्सियत पर रोशनी डालिए, या सवाल नंबर पाँच के दो में है तरक्की पसंद तहरीक के उर्दू अफसाने पर क्या असरात मुरत्तब किए। सवाल नंबर छः में मजमून लिखना है छः का एक में, और दो में है किसी दो की तारीफ़ कीजिए। ये ग्रामर से सवाल दिए गए हैं। सवाल नंबर छः के छः का चार में जो है वो उर्दू में तर्जुमा करना है। ये थे सवाल 2018 के। इसके बाद हम लोग 2022 के क्वेश्चन को देखेंगे। इसके बाद 2022 में जो सवाल पूछे गए हैं उर्दू सब्जेक्ट से हाई सेकेंडरी एग्ज़ाम में, उसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। पहला क्वेश्चन नसर से दिया गया है, कोई दो सवाल का जवाब देना है आपको। कुल पाँच सवाल दिए गए हैं। पहला सवाल है बहादुर शाह और फूल वालों की सैर के हवाले से फूल वालों की सैर की बुनियाद कैसे पड़ी, मुख्तसर बयान कीजिए। निसाब में दूसरा सवाल है, निसाब में शामिल मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के ख़त का खुलासा अपनी ज़बान में तहरीर कीजिए। तीन नंबर है मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद की इंसा परदाज़ी का तनकीदी जायज़ा लीजिए। फ़रतुल्लाह बेग की नसर निगारी का जायज़ा लीजिए। इस तरह क्वेश्चन नंबर पाँच है, एक का पाँच है, बहादुर शाह और फूल वालों की सैर के हवाले से शाह आलमगीर शाह आलमगीर सानी के कत्ल का वाक़या पेश कीजिए। ये सवाल नंबर एक थे। इसके बाद सवाल नंबर दो, नज़्म से सवाल पूछे गए हैं, इनमें भी कोई दो सवाल के जवाब देना है आपको।
सवाल को आप अच्छी तरह पढ़ते जाएं। रुबाई की तशरीह करना है। इशार की तशरीह मा हवाला करना है। यहाँ पे एक दो तीन छः दिए गए हैं, इनमें किसी दो का जवाब देना है आपको। सवाल नंबर तीन, ड्रामा से सवाल पूछे गए हैं, इसमें कोई एक सवाल का जवाब देना है। सवाल नंबर चार, अफसाना से सवाल पूछे गए हैं, इसमें भी आपको किसी एक सवाल का जवाब देना है। सवाल नंबर पाँच, किसी एक सवाल का जवाब दीजिए। तरक्की पसंद तहरीक के मुतालिक अपने ख़यालात का इजहार कीजिए या तरक्की पसंद तहरीक के हवाले से मुंशी प्रेमचंद या कृष्ण चंद्र की अफसाना निगारी का जायज़ा लीजिए। सवाल नंबर छः, छः का एक में मजमून लिखना है, दो मजमून में कोई एक लिखना है आपको। इसके बाद ग्रामर से सवाल दिए गए हैं। सवाल नंबर तीन, इसका छः का चार देखिए, ये उर्दू में तर्जुमा करना है। ये थे 2022 के सवालात। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम 2023 के उर्दू के सवालात देंगे।